दोस्तों, quick IAS में आपका स्वागत है। 68 bpsc का पेपर 12 फरवरी को है। इसके अलावा और भी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, यूपीपीसीएस सबको ध्यान में रखते हुए CURRENT AFFAIRS डेली 10 क्वेश्चन हमारे चैनल द्वारा डाले जाते हैं कि आप लोग थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहेंगे तो आपके ऊपर बर्डन नहीं रहेगा और CURRENT AFFAIRS आप लगातार टच में रहेंगे तो आपको क्वेश्चन गलत नहीं होने पाएंगे। उसी को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज फिर 10 क्वेश्चन लेकर आए हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, इकतालीसवें शारजाह अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का शुभारंभ कहाँ किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात में। ठीक है, ये अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेला हर वर्ष होता है, तो इस बार कहाँ पे हुआ है? शारजाह एक नामक शहर है संयुक्त अरब अमीरात में, वहीं पर यह इस बार किया गया है, 41 नंबर का। दूसरा क्वेश्चन है, किस राज्य में जनजातीय नृत्य महोत्सव शुरू हुआ है, किया गया है? तो छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में जनजातीय नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया है, ट्राइबल डांस फेस्टिवल का जो है यहाँ पर आयोजन किया गया है छत्तीसगढ़ में। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, यूजीसी ने किस दिन को भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाने के लिए निर्देश दिया है? 11 दिसंबर को। 11 दिसंबर को भारतीय भाषा दिवस के रूप में मनाने का यूजीसी ने निर्णय लिया है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश, किसी दे, किसी देश का पहला डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद अवार्ड दिया गया है? प्रोफेसर रमेश अरोरा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बिहार के पर्पज से लेकर देखा जाए, क्योंकि बिहार की राजनीति से ही जुड़े हुए हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है, और ये पहला award doctor Rajendra Prasad award दिया गया है किसको? तो प्रोफेसर रमेश अरोरा को दिया गया है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट व्यू से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देश के पहले मतदाता कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया? श्याम शरण, श्याम शरण नेगी। ये हिमाचल प्रदेश के थे और जब हमारे यहाँ उन्नीस सौ बावन में पहली बार लोकसभा का चुनाव हुआ था तो इन्होंने वोट डाला था और तब से लेकर के जो है उन, 2019 के लोकसभा चुनाव तक इन्होंने लगातार वोटिंग किया है। तो ये भारत के पहले मतदाता रहे हैं जहां पर इन्होंने सारे लोकसभा के चुनाव में वोट किया है। तो इनका अभी हाल में निधन हो गया, तो काफी चर्चा का विषय है, तो हो सकता है एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे सस्ती विनिर्माण लागत वाले देशों की सूची में भारत किस स्थान पर है? पहले हमारे यहाँ विनिर्माण की लागत सबसे कम है तो पहले स्थान पर भारत है ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी 2020-21 के परफॉर्मिंग ग्रेड इंडेक्स में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? केरल। केरल जो है शिक्षा के क्षेत्र में परफॉर्मेंस ग्रेड में नंबर एक पर रहा है। किसके द्वारा? शिक्षा मंत्रालय द्वारा। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश में आयोजित प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन के मुख्य अतिथि किस देश के राष्ट्रपति होंगे? गुयाना के। ये 9 दिसंबर को, 9 जनवरी को, सॉरी, 9 जनवरी 2023 को ये मनाया जाएगा प्रवासी भारतीय दिवस। और यह दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इसी दिन महात्मा गांधी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए थे। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे ये पूछा जा सकता है कि प्रवासी भारतीय दिवस जो मनाया जाता है उसके इस बार अतिथि, मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो गुयाना के राष्ट्रपति होंगे इस बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना ने किस शहर में पुष्पांजलि समारोह आयोजित किया है? श्रीनगर में। श्रीनगर में बहुत सारे सैनिक शहीद हुए थे, तो उन्हीं की याद में पुष्पांजलि समारोह का आयोजन इस बार कौन किया है? भारतीय सेना ने। ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच जोधपुर में गरुड़ सैन्य अभ्यास आयोजित किया गया है? तो फ्रांस के साथ किया गया है। यह आपको याद रखना है कि जो है गरुड़ मिलिट्री एक्सरसाइज अभी कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है आपका जोधपुर में किया गया, राजस्थान में, फ्रांस। तो भारत और फ्रांस के बीच में गरुड़ सैन्य अभ्यास होता है, आपको ये याद रखना है, भारत और फ्रांस के बीच में। तो CURRENT AFFAIRS की ये जो है दस न्यूज हम डेली हमारे चैनल द्वारा डाला जाएगा, आप उनको लगातार नोट करते रहिएगा। किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो आप जरूर बताइएगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप जरूर मैसेज करिएगा, और इस वीडियो को जो है आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। Okay, thank you.